नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 6 November 2024 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी बुधदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के panchang की। आज बुधवार है, कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की आज पंचमी तिथि है। मूल नक्षत्र दिन में 11 बजे तक और इसके पश्चात पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है। सुकर्मा योग बवकरण है। बात हुई panchang की। चंद्रमा आज धनुराशि में रहेंगे और राहुकाल दोपहर 12 बजे से दोपहर 1:30 तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य राहुकाल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। प्रिय दर्शकों, आज सूर्य षष्ठी व्रत का पहला दिन है। वैसे देखा जाए तो ये पर्व कल से ही प्रारंभ हो गया है। सामान्य जनमानस में इसे मंगलवार के दिन नहाए खाए के नाम से जाना जाता है। अब देखा जाए तो पहले लोगों का खान पान रहन सहन इतना सभ्य नहीं था। वहां उनके लिए चूंकि ये जो सूर्य षष्ठी व्रत है, ये इस पूरे व्रत की विधि को अगर आप देखें तो इसमें कोई विशेष कर्मकांड नहीं है। ये किसी वैदिक रीति से हो रहा हो ऐसा नहीं है, लेकिन ये आस्था का महापर्व है। और इस आस्था के पर्व में आप एक चीज देखेंगे कि हर एक कार्य बहुत ही पवित्रता के साथ किया जा रहा है। तो भोजन नहाए खाए का यह जो अर्थ है, एक दिन पूर्व से आप किसी भी तरह का खान पान रखते हो, करते हो, उसका त्याग कर दीजिए। असल में व्रत ऐसा ही होता है कि एक दिन पूर्व और एक दिन बाद तक आपका खान पान सात्विक हो तो बीच वाला जो व्रत वाला दिन है उसे को व्रत यानी 3 दिन का पर्व। तो आज पंचमी को सायंकाल भुवन भास्कर की यहां से आराधना शुरू होती है। वैसे नहाए खाए से ही गिना जाता है तो चतुर्थी से ही गिना जाता है।
देखा जाए तो ये पर्व बिहार में पहले बहुत ज़्यादा प्रचलित था, लेकिन अब तो ऐसा कोई भी जगह नहीं, देश छोड़िए विदेशों में भी यह पर्व बेहद धूमधाम और आस्था के साथ अब मनाया जा रहा है। किस भाव में है आपकी जन्म कुंडली में शुक्र? भोग, ये तो आपने सुना ही होगा कि शुक्र प्रदान करते हैं, परंतु ये शुक्र भोग से योग की ओर ले जाने वाले बन जाते हैं यदि कुंडली के इन 7 भावों में शुक्र हो। निसंदेह आपको अथाह सुख मिलेगा, परंतु धीरे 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 आपका मोह जो है इन सुखों से भंग हो जाएगा और अंततः आप योग के मार्ग में प्रवृत्त हो जाएंगे। तो कौन से वो भाव हैं जिसमें शुक्र की ये स्थिति आपको भोग से योग की ओर ले जाती है और कैसे, ये जानेंगे आज दिव्य महाप्रयोग में। तो दिव्य महाप्रयोग आज का बड़ा ही दिव्य है। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, साथ ही साथ 11 नवंबर दिन सोमवार के मुहूर्त की भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। गुरु वक्र अवस्था में वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, मंगल कर्क में है, केतु कन्या में, सूर्य तुला में, शुक्र और बुध युति बनाकर वृश्चिक में संचरण कर रहे हैं, चंद्रमा धनु में है, शनिदेव वक्र अवस्था में कुंभ में, राहु मीन में। यह है ग्रह स्थिति। 11 बजे तक दिन में ये चंद्रमा केतु के नक्षत्र और इसके पश्चात फिर पूरे दिन शुक्र के नक्षत्र में संचरण करेंगे, रहेंगे धनु राशि में ही। अब देखा जाए तो आज बुधवार है और चंद्रमा का जो संचरण है वो क्रमशः केतु और शुक्र के नक्षत्र में है। तो इन दो नक्षत्रों में संचरण करे चंद्रमा आपको किस तरह से प्रभावित करने वाले हैं, बाकी की ये ग्रह स्थितियां आपको किस तरह से प्रभावित करने वाली हैं, कौन सी राशियां हैं जिनके लिए आज का यह दिन बेहद खास सिद्ध होने वाला है और कौन सी राशियां हैं जिन्हें आज बेहद सावधान रहने की आवश्यकता है, कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने सभी नए कार्य आज प्रारंभ कर लेने चाहिए और कौन सी राशियां हैं जिन्हें अपने नए कार्य प्रारंभ करने से आज बचना चाहिए। मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए किस ग्रह के विशेष प्रभाव में रहने वाले हैं आप, कौन सा वो स्नान है, कौन सा वो दान, कौन सा वो उपाय है जिससे करके आप आज इस दिन को श्रेष्ठ बना सकते हैं, सभी विषयों पर चर्चा आगे हम राशिफल में करेंगे। तो ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं मुहूर्त की।
11 नवंबर दिन सोमवार, प्रसूति स्नान का मुहूर्त मिल रहा है। दीक्षा ग्रहण, बोरवेल लगवाना है तो उसका मुहूर्त मिल रहा है। धान्य छेदन दोपहर 12:50 से सभी काम दोपहर 2:30 के बीच कुंभ लग्न में संपन्न किए जा सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग की ओर लेकर के आपको चलूं उससे पूर्व बता दूं, यदि आपकी दिलचस्पी ज्योतिष में है तो इस लिंक को एक बार क्लिक करिए। ये एक प्लेलिस्ट है ओनली एस्ट्रोलॉजी नाम का, जो कि मेरे चैनल पर उपलब्ध है। आप इस प्लेलिस्ट के सभी नए पुराने वीडियोज एक एक करके देखिए और विश्वास मानिए आप ज्योतिषी बन जाएंगे। चलिए चलते हैं आज के उस अद्भुत दिव्य प्रयोग की ओर। प्रिय दर्शकों, खोलिए अपनी जन्म कुंडली, क्योंकि सात भाव में शुक्र की चर्चा है। जरा देखिए कि आपकी कुंडली में कहीं ऐसी स्थिति में तो नहीं है शुक्र। जन्म कुंडली में शुक्र यदि अष्टम भाव में केतु के साथ युति बना करके बैठे हों, जन्म कुंडली के अष्टम भाव को आप जानते हैं, यह भाव रहस्य का है, गूढ़ ज्ञान का प्रतीक है। जब शुक्र यहां पर केतु के साथ युति बना करके बैठे तो ये योग जातक को पहले तो भोग विलास की पराकाष्ठा तक ले जाएगा। बहुत ध्यान से सुनिएगा, ऐसा जातक अति भोग विलास में लिप्त होगा और फिर धीरे धीरे, क्योंकि अति सर्वत्र वर्जयेत, उसे एकांत ध्यान और आत्मिक खोज की ओर, आध्यात्म की ओर लेकर के जाएगा। ऐसे व्यक्ति जीवन के गूढ़ रहस्यों को जानने की ओर आकर्षित हो जाएंगे। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के 12वें भाव में यदि शुक्र हो तो इसमें कहीं कोई दो मत नहीं कि जातक को प्रबल भोग की ओर ले जाते हैं। पर ऐसे शुक्र यदि गुरु से युक्त हों तो 12वां भाव आप जानते हैं मोक्ष का है, त्याग का है। जब यहां पर शुक्र हो और गुरु के साथ युक्त हो तो ऐसा जातक भी भोग पहले खूब करेगा, लेकिन धीरे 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 भोग की जो इच्छाएं हैं उसकी समाप्त होने लगेंगी। गुरु के सन्निधि में रहने के कारण शुक्र जातक को साधना, सेवा, आध्यात्मिकता की ओर आकर्षित करेंगे। यह योग जातक को भोग से योग, भोग से मोक्ष की ओर बढ़ने में सहयोगी होगा। दो भाव आपने सुना। जन्म कुंडली के छठे भाव में शुक्र यदि शनि के साथ युति में हो तो इसमें भी कहीं कोई दो मत नहीं कि ऐसे जातक को जीवन में खूब संघर्ष के बाद पहले तो सफलता मिलती है। ध्यान से सुनिए कि पहले वो संघर्ष खूब करता है और संघर्ष के बाद उसको सफलता मिलती है। अब इसके पश्चात जब होता क्या है कि जब आप जीवन काल में खूब संघर्ष के बाद उन विशिष्ट चीजों को हासिल कर लें जो आप पहले किसी और के पास देखते थे और कल्पना करते थे काश मेरे पास भी हो, और जब वो आपके पास हो जाए तो जाहिर सी बात है आपके मन में उसको भोगने की खूब लालसा उत्पन्न होती है। तो पहले तो आप उसको भोगेंगे, लेकिन कुछ ही समय के बाद पता चल जाएगा कि जिस संघर्ष के जरिए आपने इसको पाया ये असल में तुच्छ चीजें हैं, और फलतः ऐसा जातक विलास के बजाय साधना और संयम की ओर बढ़ने लगता है, कर्म योग की ओर बढ़ने लगता है। क्योंकि सीधी सी बात है, कर्म करने के बाद उसको यह मिला है, कर्म की उसको लत लग जाती है। बड़े ध्यान से सुनिए कि कर्म की उसको लत लग जाती है, तो जब उसको भोग, आपने कई बार देखा होगा बड़े बड़े धन्ना सेठों के घरों में उनके नौकर जितनी आनंद से रहते हैं वो खुद कभी नहीं रह पाते। रीजन, उनको कर्म करने की लत लग जाती है। तो पहले तो वो शुरुआत में उनके पास नहीं होता, लेकिन धीरे धीरे जब उनके पास होता है तब तक उनको कर्म का नशा लग चुका होता है और वो फिर भोग की ओर ज्यादा नहीं जा पाते। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के नवम में शुक्र पर यदि केतु की दृष्टि हो, ध्यान रखिए यहां युति शब्द का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि जन्म कुंडली के नवम में शुक्र पर यदि केतु की दृष्टि हो, नवम भाव धर्म का है, उच्च ज्ञान का प्रतीक है, जब इसमें शुक्र हो और ऐसे शुक्र पर केतु की दृष्टि पड़े तो भी जातक को पहले तो भोग की ओर खूब ले जाएगा, क्योंकि सीधी सी बात है केतु की दृष्टि में कई बार राहु भी साथ हो सकते हैं यहां पर शुक्र के साथ, और यदि शुक्र के साथ राहु नहीं है, केवल केतु की दृष्टि पड़ रही है, तो या तो केतु लग्न में होंगे या केतु पंचम में होंगे। नवम में अगर शुक्र पर केतु की दृष्टि है तो या तो केतु लग्न में होंगे या तो फिर केतु कहां होंगे, कुंडली के पंचम में। ऐसी स्थिति में राहु का संबंध शुक्र से नहीं होगा, तो भी ऐसा जातक पहले भोग और फिर धीरे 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 योग, उसका भोग जो है आध्यात्मिकता की ओर बदलने लगेगा। ऐसा जातक तीर्थ यात्रा में, साधु संतों की संगति में और ध्यान में उसकी रुचि विकसित होगी और ऐसा जातक कहीं ना कहीं धर्म के मार्ग पर चलने वाला बन जाएगा। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में शुक्र का चतुर्थ भाव में चंद्रमा के साथ यदि युति हो, ये युति बहुत अच्छी मानी गई है। मैंने बताया था कि यदि ऐसी स्थिति कर्क राशि में हो जाए तो ऐसे जातक की माता बहुत सुंदर और बेहद भद्र और भव्य होंगी। ये जिस भाव में युति होती है उस भाव से संबंधित, विशेष करके यदि चंद्रमा स्वगृह में हो और शुक्र के साथ हो अथवा शुक्र स्वगृह में हो चंद्रमा के साथ हो, तो ये ज्योतिष शास्त्र कहता है कि उस भाव का जो रिश्तेदार है, सप्तम में हो तो पत्नी, लग्न में हो तो स्वयं जातक, तो चतुर्थ भाव में ये युति हो तो ऐसा जातक पहले तो अंतर्मुखी होगा, फिर इसके बाद उसे सुख की लत लगेगी, सुख को भोगने की ओर बढ़ेगा। जाहिर सी बात है लत भी बड़ी बुरी चीज है। अब शुक्र चंद्रमा की युति, पहले तो उसको लत लगेगा, फिर जाहिर सी बात है वो इस लत की ओर बढ़ेगा, लेकिन धीरे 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 अंततोगत्वा उसका ध्यान भी, क्योंकि चौथा भाव हृदय का है और अंततः ऐसा जातक ध्यान, योग, इन्हीं को अपने जीवन का अभिन्न अंग मानते हुए इन्हीं में लग जाएगा, योग की ओर चला जाएगा। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली के दसम में यदि शुक्र की युति सूर्य के साथ हो जाए तो ऐसा जातक खूब भौतिक उन्नति प्राप्त करेगा, प्रसिद्धि प्राप्त करेगा, लोकप्रिय होगा। लेकिन सीधी सी बात है, सूर्य शुक्र के साथ होंगे और शुक्र को धीरे धीरे जला देंगे और इसके प्रभाव से वह जातक भोग विलास से संतुष्ट होगा या उधर से उसका मन भर जाएगा और अंततोगत्वा वो साधना की ओर भागेगा। उसकी इच्छा आत्म साक्षात्कार की होगी। जाहिर सी बात है शुक्र सूर्य के साथ तो सूर्यात्मा है, तो आत्म साक्षात की ओर वो अग्रसर हो जाएगा। और एक और भाव है, ये सातवां सूत्र है जन्म कुंडली का पंचम भाव। यहां पर राहु और शुक्र की यदि युति हो, बहुत ध्यान से सुनिए, राहु और शुक्र की यदि युति हो तो जातक पहले खूब भोग, जाहिर सी बात है शुक्र राहु की युति पंचम में हो तो ऐसा जातक प्रेम संबंध में कितना अग्रणी होगा, ये कोई बताने का विषय है। हर दिन उसके नए नए प्रेम होते रहेंगे, खूब प्रेम संबंध में लगा रहेगा। भोग की, भौतिक इच्छाओं की जैसे उसको लत होगी, लेकिन अति सर्वत्र वर्जयेत। कुछ समय के पश्चात ये भोग उसको भारी लगने लगेगा, फिर इससे उसका मोह भंग होगा और फलतः वो ध्यान, गूढ़ साधना की ओर प्रवृत्त होगा। और ऐसी स्थिति में जातक को इसका त्याग करना ही होगा, भोग का, और योग की ओर जाना ही होगा। प्रिय दर्शकों, ये जितने भी योग मैंने बताए हैं, जिस कुंडली में भी हो, ये तय जानिए कि आप उम्र के जिस पड़ाव में भी हैं, एक समय ऐसा आ ही जाने वाला है आपके जीवन काल में जब आप भोग की ओर से विमुख होंगे, विरक्ति की ओर, आध्यात्मिकता की ओर आपका झुकाव होगा। ये सूत्र इस बात की सूचना है कि यदि आपकी कुंडली में ऐसा है तो आप पहले से लग जाएं तो और अच्छी बात, नहीं तो देर सवेर प्रकृति आपको योग के मार्ग पर अवश्य ले जाएगी, भोग से आपको अलग करेगी ही करेगी। यानी अभी आपको लगता है कि नहीं, मुझे तो जीवन का आनंद ले लेना है, मैं हर तरह का सुख भोग लेना चाहता हूं। कई बार ऐसे लोग कहते भी हैं कि नहीं, मैं तो बस जीवन के सारे सुख देख लेना चाहता हूं। विश्वास मानिए, प्रकृति आपको ऐसे नहीं छोड़ेगी, वो लेकर के जाएगी आपको योग के पथ पर और आपको तैयार रहना होगा। चलिए चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से नवम में है, भाग्य भाव में है। क्रमशः केतु और फिर शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज अपने दिन को बढ़िया बनाने के लिए पहले तो अपने एक उपाय कर लीजिए कि लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए। मंगल के बीज मंत्र ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भौमाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जप करिए। मंगल को बल दीजिए। इससे क्या होगा कि आपके भाग्य में वृद्धि होगी और दिन बेहद सकारात्मक हो जाएगा। नवम का चंद्रमा आपके लिए हर तरह से सहयोगी होगा, फायदेमंद सिद्ध हो जाएगा। भविष्य को लेकर के कोई बड़ी योजना है तो उस पर कदम उठाने के लिए आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। कुल मिलाकर के आज मीटिंग के लिए, किसी से मुलाकात के लिए, कोई नया कार्य प्रारंभ करने के लिए, कोई नया व्यापार शुरू करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। कार्यक्षेत्र में, ऑफिस में अपने विचार यदि उच्चाधिकारी के सामने रखना चाहते हैं तो रखिए, क्योंकि आज आपके विचार को उच्चाधिकारी गंभीरता से लेंगे। कुल मिलाकर के आज का दिन आपके लिए बेहद फायदेमंद है। आप ऐसा कोई कार्य कर सकते हैं जो कि आपको आगे चल करके अच्छा खासा फायदा दे। व्यवसायियों को व्यवसाय बढ़ाने का निर्णय अगर लेना है तो उसके लिए आज का दिन, आज से बढ़िया दिन कोई नहीं होगा। आज भाग्य आपके साथ है, आर्थिक स्थिति भी आपकी मजबूत दिखाई पड़ रही है, पर विपरीत का सम्मान करिए, विपरीत के लिए अभद्र भाषा का प्रयोग मत करिए। ये बात जीवन साथी के लिए भी लागू हो रही है। कार्यक्षेत्र में भी विपरीत का सम्मान करना है, घर में माता पिता, माता का विशेष रूप से विपरीत का मैं पुरुषों के लिए कह रहा हूं, स्त्रियां अपने विपरीत यानी पुरुषों का उसी तरह से सम्मान करें। दिन अच्छा जाएगा इससे। विद्यार्थियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है, विशेष करके मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए, बाकी हर फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन अच्छा जाने वाला है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। लकी अंक आपके लिए आज 4 और लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश इत्यादि करते हैं तो अवश्य करिए। बात वृषभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से अष्टम का संबंध है। आज चमेली का पुष्प अगर आपको प्राप्त हो तो बहते जल में प्रवाहित करिए या खड़ी हल्दी एक लेकर के बहते जल में या किसी वृक्ष के नीचे डाल दीजिए, इससे फायदा मिलेगा। जिद करने से बचिए। अगर आज के दिन को श्रेष्ठ बनाए रखना चाहते हैं, आज आप चाहते हैं कि पूरी तरह सफल हो, तो सबसे जरूरी मूल मंत्र है आपके लिए जिद नहीं करना। पूर्व से चला रहा कोई विवाद है, चाहे वो जीवन साथी के साथ हो, माता पिता के साथ हो, उस विवाद का हल नजर आएगा और आपको भी आगे बढ़कर के विवाद समाप्त करने की ओर ही आगे बढ़ना है। किसी भी तरह के विवाद का जन्म नहीं देना। कार्यस्थल पर विशेष रूप से इस बात का आपको ध्यान रखना है, वाणी पर संयम रखना है और किसी भी तरह से विवाद को जन्म नहीं देना, क्योंकि विवाद की स्थिति में आप मुसीबत में पड़ेंगे। बहुत समझदारी के साथ काम करिए। व्यापारियों के लिए दिन सामान्यतः ठीक है। आपको निर्णय बहुत सोच समझ करके लेना है, किसी भी प्रकार के बहस विवाद में नहीं पड़ना। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। तो वहीं विद्यार्थियों की बात करूं तो कोई अच्छी खबर आपको मिलने वाली है। विशेष करके किसी प्रतियोगी परीक्षा इत्यादि में आपने भाग लिया था तो अच्छी खबर। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो थोड़ी थकान आपको महसूस होगी। वैसे स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं। जिन लोगों को कफ जन्य रोग की शिकायत है वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। लकी अंक 2 और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश ना करें। मिथुन के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज सप्तम का संबंध बन रहा है। क्रमशः केतु और फिर शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण। आज तीर्थ के जल से यदि स्नान करें, विशेषकर घर में गंगा जल है तो बाल्टी में पहले गंगा जल डाल लीजिए, उसमें बाकी का जल लेकर के साफ जल, और उस जल से स्नान करें, दिन बहुत अच्छा जाएगा। व्यस्त रहेंगे, अस्त व्यस्त नहीं, व्यस्त। दिन का लाभ आपको मिलने वाला है। योजनाएं आपकी सफल होते दिखाई पड़ रही हैं। कार्यस्थल पर भी दिन बहुत बढ़िया जाने वाला है। साथ के लोग आपके लिए सहयोगी होंगे। उच्चाधिकारियों से सम्मान मिलेगा। व्यापारियों को व्यापार में फायदा मिलेगा। कारोबार आपके लिए लाभदायक रहने वाला है। कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो अवश्य करिए, पर भावनाओं में बहकर के कोई निर्णय बिल्कुल मत करिए। झूठा वादा मत करिए। घर में रहिए या बाहर, ये बात हमेशा याद रखना है आज आपको कि झूठा वादा नहीं करना। लव लाइफ बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो अवश्य करिए। विद्यार्थियों के लिए भी दिन अत्यंत श्रेष्ठ है। आप किसी भी फील्ड के विद्यार्थी हैं, सफलता प्रदायक है दिन। कुछ नया करने की कोशिश करें तो सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य में कोई परेशानी थी तो राहत मिलेगी। नींद की कमी से परेशान थे, ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो भी आपको स्वास्थ्य से संबंधित राहत मिलने वाली है। लकी अंक 2 और लकी कलर हल्का हरा है। निवेश अवश्य करिए।
कर्क के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज षष्ठ का संबंध बन रहा है। आज के पूरे दिन को ठीक बनाए रखने के लिए लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए। ओम क्राम क्रीम क्रौं सह भौमाय नमः, इस बीज मंत्र का 108 बार जप कर लीजिए, दिन बहुत अच्छा जाएगा। पर किसी को ऋण मत दीजिएगा, ऋण लेना भी ठीक नहीं है आपके लिए। अपनों का साथ, अपनों का प्यार मिलता रहेगा। आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी, भाग्य का संपूर्ण साथ प्राप्त होगा। माता के साथ संबंध में सुधार आएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज के दिन को मैं अच्छा कहूंगा क्योंकि कार्यक्षेत्र में उच्चाधिकारी आपके पूरी तरह से सहयोग में होंगे। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है और शेयर मार्केट इत्यादि में निवेश करते हैं तो बहुत धैर्य के साथ निवेश करिए, अच्छा लाभ होगा। परिवार के सदस्यों का साथ मिलेगा। माता पिता, मैं पुनः दोहरा देता हूं, इनसे विवाद मत करिएगा। जीवन साथी का साथ मिलने वाला है। प्रेमियों के लिए आज के दिन को मैं बहुत अच्छा कहूंगा और जितने भी प्रतियोगी परीक्षा के विद्यार्थी हैं उनके लिए दिन अच्छा है। कोई इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो उनके लिए दिन अच्छा है। कोई परीक्षा का फॉर्म भरने वाले हैं तो उसके लिए दिन अच्छा है। और मेडिकल फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन बेहद अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में जिन लोगों को कफ जन्य रोग की शिकायत रहती है वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखेंगे। लकी अंक आपके लिए आज 4 और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात सिंह की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज पंचम में संचरण कर रहे हैं। क्रमशः केतु और फिर शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज भुवन भास्कर को जल में थोड़ा गुड़ डाल करके और भुवन भास्कर को अर्घ दीजिए, आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी। कोई नया कार्य शुरू करने की सोच रहे हैं तो अवश्य करिए। बड़े भाई बहन से संबंधित कोई खुशखबरी आपको मिलने वाली है। संतान पक्ष से कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी। संतान पक्ष से भी कोई खुशखबरी आपको मिलेगी। जहां धन लाभ के योग बन रहे हैं वहीं अपने किसी खास से आपको कोई उपहार भी मिलने वाला है। आज का दिन बहुत बढ़िया है। जो लोग व्यापार कर रहे हैं उनके लिए तो अच्छा ही है। व्यापार से संबंधित कोई लेन देन करना चाहते हैं तो अवश्य करिए। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के कोई फैसला मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रहने वाला है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और विद्यार्थियों की बात करूं तो प्रसन्नता दायक रहने वाला है आज का दिन। आप किसी फील्ड के विद्यार्थी हैं और स्वास्थ्य के मामले में कोई दिक्कत नहीं, कोई तकलीफ थी तो राहत मिल जाएगी। यानी कुल मिलाकर के देखें तो सिंह के जातकों का दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है। लकी अंक 4 और लकी कलर ग्रे है। निवेश अवश्य करिए। बात कन्या की कर लेते हैं। दिन बहुत अच्छा है, बेहद खास। आज के दिन को और श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए एक शीशी में शहद लीजिए या किसी पात्र में शहद लीजिए, विशेष करके चांदी के, या तो शीशी में मार्केट से मिलता है वो ले लीजिए, या चांदी के कटोरी में शहद लेकर के शिव मंदिर में चले जाइए और शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए। लाभ ही लाभ, सफलता ही सफलता, खुशियां ही खुशियां। घर का वातावरण बहुत अच्छा है। विशेष करके अगर माता पिता, विशेषकर माता के साथ संबंध में कोई परेशानी आ गई थी तो वो दूर होगी। मित्र के साथ संबंध में कोई परेशानी आ गई थी वो दूर होगी।
आप कोई ऐसा कार्य करते हैं जहां आपको समाज में रहना पड़ता है, तो समाज के लोग अगर आपके विरुद्ध हो रहे हों तो भी ये उपाय आप करके अपने दिन को ठीक कर सकते हैं। मित्रों का विशेष सहयोग प्राप्त होगा। कार्यस्थल पर दिन आज आपका बहुत बढ़िया जाने वाला है। छोटी मोटी चुनौतियों से तो घबराना ही नहीं है, एक के बाद एक हर तरह की स्थिति से आप निपटने में सक्षम हो जाएंगे। व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है। कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं तो अवश्य लीजिए, पर किसी का अपमान मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं अच्छा कहूंगा। प्रेमी के साथ संबंध मधुर दिखाई पड़ रहे हैं। लॉ फील्ड के विद्यार्थियों के लिए दिन बहुत अच्छा है। लॉ फील्ड से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं है। जिन लोगों को सीने में दर्द इत्यादि की शिकायत है, सीने में जलन की शिकायत या मौसमी बीमारियां, कफ जन्य रोग जिनको बहुत आसानी से हो जाता है, जल्दी हो जाता है, वो अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें। लकी अंक 4 और लकी कलर आपके लिए आज जामुनी है। निवेश करिए। तुला के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज तीसरे में संचरण कर रहे हैं। आज के दिन को श्रेष्ठ बनाए रखने के लिए प्रातःकाल 5 इलायची, इसको आप अपने इष्ट देवता के सम्मुख अर्पित करके पूरे दिन एक एक करके उसके दाने को मुंह में रख करके उसको चबा जाइए, यानी खा जाइए, उसका सेवन करिए, दिन अच्छा जाएगा। बाकी गोचर कुंडली की स्थिति वैसे भी आपके पक्ष में, आपके सोचे हुए सभी काम एक एक करके पूर्ण होते दिखाई पड़ रहे हैं। विशेषकर नौकरी के लिए प्रयास करें तो सफलता, कार्य क्षेत्र में भी वृद्धि के योग। बाकी व्यापारियों के लिए भी दिन बहुत अच्छा है। किसी भी तरह के जोखिम लेने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। रिस्क ले सकते हैं, पर किसी को नीचा मत दिखाइएगा। जब आपका भाग्य जगा है, आपके भाग्य के सहारे सारे काम बन रहे हैं, तो दूसरों को नीचा दिखाना कतई ठीक नहीं है। दाम्पत्य जीवन आपका पूरी तरह से सुखमय है। दाम्पत्य जीवन यदि किसी तरह के मतभेद की स्थिति है तो उसे खुद ही दूर करने का प्रयत्न करिए। विद्यार्थियों की बात करूं तो आज का दिन बेहद श्रेष्ठ है आपके लिए और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्फूर्ति और ताजगी बनी रहेगी। लकी अंक आपके लिए आज 2 और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल है। निवेश करिए। वृश्चिक के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज दूसरे में संचरण कर रहे हैं और केतु क्रमशः और फिर शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। आज प्रातःकाल स्नान के जल में थोड़ा सफेद चंदन मिलाइए, सफेद चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए। चाहे तो आप सफेद चंदन को जल में मिलाकर उस जल को पी भी सकते हैं। धैर्य और संयम से काम लीजिए, समस्याएं खुद ब खुद आपका रास्ता छोड़ देंगी। बाकी कार्यस्थल पर दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। हर तरह की स्थिति में आपको मैं सफल होते देख रहा हूं। मन बना करके चलिए, समय जैसा बीत रहा है बस बीत जाने दीजिए, किसी से उलझने की आवश्यकता नहीं है। भाग्य आपके साथ है। धन से संबंधित यदि कोई परेशानी थी तो परेशानी दूर होगी। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा। रिस्क लेना हो तो लीजिए, रिस्क लेने में भी आज कोई दिक्कत नहीं है, परंतु किसी को धन उधार मत दीजिए। कहीं पैसा आपका फंसा हुआ था वो वापस आता दिखाई पड़ रहा है। बहस और विवाद से दूर रहिए। विद्यार्थियों को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। आत्मविश्वास में आपके वृद्धि होगी, पर ओवर कॉन्फिडेंस से विद्यार्थियों को बचना होगा। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं। जिन लोगों को मानसिक अशांति रहती है, जो लोग डिप्रेशन के शिकार हैं, वो अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल रखें। लकी अंक आपके लिए आज 1 है और लकी कलर आपके लिए आज केसरिया। निवेश आप करें।
धनु के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि पर संचरण, दिन ठीक है। पहले तो आप एक काम करिए, लाल चंदन का टीका अपने माथे पर लगाइए, ओम क्राम क्रीम क्रोम सह भौमाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जप करिए। और एक और उपाय करिए, कोई भी 3 प्रकार का अन्न एक में मिलाकर के प्रातःकाल कबूतरों को या गाय इत्यादि को दे दीजिए। समय शांति के साथ व्यतीत करने का प्रयत्न करिएगा। पैसा कहीं फंसा हुआ है तो उसे वापस पाने के लिए यदि आप प्रयत्न करना चाहते हैं तो करिए, इसके लिए दिन अच्छा है। किसी भी परिस्थिति में आज शांत रहकर के ही इस दिन का लाभ आप ले सकते हैं। ओवर कॉन्फिडेंस में आकर के लिए गए फैसले से आपको केवल और केवल नुकसान होगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन अच्छा है। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है, आज का उपाय कर लीजिएगा। बाकी किसी अजनबी पर भरोसा करके कहीं कोई इन्वेस्टमेंट मत करिएगा। अचल संपत्ति से संबंधित कार्य कर रहे हैं तो बहुत सावधानी के साथ। भावनाओं में बहकर के लिए गए निर्णय से भी आज आपको नुकसान होने वाला है। जीवन साथी के साथ अच्छा समय बीतेगा, जीवन साथी का सहयोग आज आपको मिलने वाला है। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो मानसिक तनाव और अनिद्रा की शिकायत आपको होगी। लकी अंक आपके लिए आज 9 है और लकी कलर आपके लिए आज क्रीम। निवेश जानकार की राय से करिए। मकर के जातकों की बात कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके 12वें में आज चने की दाल का सेवन, स्वर्ण जल का स्नान, स्वर्ण जल का पान, यानी जल में सोने की चीज को डाल करके उस जल को पी सकते हैं, उसी जल से स्नान कर सकते हैं। आपकी मानसिक ऊर्जा को जबरदस्त बढ़ाएगा। करियर से संबंधित कोई चिंता थी तो वो चिंता दूर होगी, कोई खुशखबरी मिलेगी। जहां भी रहेंगे लोगों का सहयोग मिलेगा। व्यापारियों की बात करूं तो व्यापारिक दृष्टिकोण से दिन अच्छा है। बहुत सोच समझ करके निर्णय लीजिएगा, किसी भी प्रकार के प्रतिस्पर्धा में मत पड़िएगा। और कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे हैं तो जानकार की राय से करिएगा और थोड़ा थोड़ा करके निवेश करेंगे तो आपको अवश्य फायदा होगा। पर दिल की बात हर किसी से शेयर मत करिए। लव लाइफ के दृष्टिकोण से आज के दिन को मैं ठीक कहूंगा। यहां भी आपको ध्यान रखना है, वाणी पर अपने संयम रखना है, तभी आज का दिन आपके लिए ठीक होगा। और मसालेदार चीजों का उपयोग बहुत ज्यादा नहीं करना है। तो कुल मिलाकर के मकर राशि के जातकों के लिए दिन साधारणतः ठीक है। निवेश सावधानी के साथ करिए। लकी अंक आपके लिए आज 3 और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। बात कुंभ की कर लेते हैं। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि से आपके आज लाभ में संचरण करें, दिन बहुत अच्छा है। प्रातःकाल 2 मुट्ठी शक्कर लीजिए और कहीं खाली जगह पर डाल दीजिए चींटियों इत्यादि के लिए। दिन अच्छा है, सौभाग्य का साथ मिलेगा और आप अपने हर प्रयास में सफल होंगे। कार्यस्थल पर भी दिन बहुत अच्छा है। उच्चाधिकारी आज आपसे पूरी तरह से प्रभावित होने वाले हैं। आपके काम की तारीफ होगी, पद मान सम्मान में वृद्धि होगी। नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो इससे संबंधित ऑफर जल्दी आपको मिलने वाला है। कार्यक्षेत्र हो, व्यवसायिक स्थल हो, दिन बहुत बढ़िया है। कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। लव लाइफ भी ठीक है, दाम्पत्य जीवन भी सुखमय। और विद्यार्थियों की बात करूं तो कहीं कोई चिंता नहीं, सफलता प्रदायक है दिन। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखें तो स्वास्थ्य में भी कोई विशेष परेशानी नहीं है। कुल मिलाकर के आज का दिन कुंभ के जातकों के लिए हर तरह से बहुत अच्छा है। लकी अंक आपके लिए आज 6 है और लकी कलर आपके लिए आज ग्रे। निवेश अवश्य करिए।
मीन के जातकों की बात कर लें तो गोचर कुंडली में चंद्रमा का आपकी राशि से आज दसम का संबंध क्रमशः केतु और फिर शुक्र के नक्षत्र में चंद्रमा का संचरण है। माता पिता का सम्मान करिए, इनके आशीर्वाद के साथ ही कोई कार्य प्रारंभ करिए और प्रातःकाल आज 5 इलायची अपने इष्ट देवता को अर्पित करके दिन भर में उस इलायची के सारे दाने के करके खा जाइए। सकारात्मक विचार मन में उत्पन्न होंगे, हर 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 कार्य में आपको सफलता मिलेगी, परिस्थितियां आपके पक्ष में हो जाएंगी। बाकी कार्यस्थल पर भी दिन अच्छा ही बीतेगा। जोखिम भरे कार्य को भी आप संयम के साथ आज कर सकते हैं। व्यापारियों को व्यापार में लाभ होगा। बाकी कोई बड़ा निवेश इत्यादि करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं, पर किसी चाहे कितना भी करीबी बंदा कोई क्यों ना हो, आज किसी को धन उधार मत दीजिएगा। आज किसी करीबी रिश्तेदार को धन देने की आवश्यकता पड़ सकती है, जिसके लिए मैंने मना किया है। ऋण लेना देना दोनों ठीक नहीं है। प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सकारात्मक परिणाम मिलेगा। विद्यार्थियों को एक्स्ट्रा मेहनत करने के लिए तैयार रहनी चाहिए और स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कोई विशेष परेशानी स्वास्थ्य से संबंधित नहीं दिखाई पड़ रही है। लकी अंक आपके लिए आज 2 और लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। निवेश अवश्य करिए। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए आज आपके पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।